अब खबर भरतपुर से है जहां आदर्श कॉलोनी में लूट के इरादे से घर में घुसे बदमाशों ने एक महिला की गला रेत कर हत्या कर दी मृतिका मिथलेश देवी का शव खून से लत्पत हालत में घर में ही पड़ा मिला वहीं घर के अलमारी का भी सामान बाहर बिखरा पड़ा था परिजनों के मुताबिक अलमारी में सोने चांदी के जेवरात और नगदी रखी हुई थी जिनको बदमाश लूट कर ले गए हैं वहीं दूसरी ओर शहर में दिन दहाडे हुए इस मर्डर की घटना के बाद लोगों में गुस्सा व्याप्त है देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन